दो हजार चौबीस लोग सभा में एक्जिट पोल के आंकडों के मताबिक जो तस्वीर उभर कर सामने आ रही है उसमें बीजेपी तीसरी बार फिर सत्ता में आते दिख रही है प्रधान मंत्रे नरेंद्र मोदी हैट्रिक लगाते दिख रहे हैं तो बीजेपी का आंकड़ा भी दोज़ हज 19 से बहतर होता दिख रहा है दो हजार चौबीस लोग सभा में एक्जिट पोल के आकड़ों के मताविक जो तस्वीर उभर कर सामने आ रही है वो बेहद चौकाने वाली है शाम को जो विपक्ष सरकार बनाने का दावा कर रहा था कॉंग्रेस के राश्ट्री अध्यक्ष मल्लिकार जुन खरगे आईन डी आईए को 295 से जादा सीटे दे रहे थे लेकिन शाम डलते डलते जब दर्शकों ने टेलिविजन चैनलों पर एक्सिट पोल देखा तो खरगे के दावों की हावा निकलती दिखाई दी बीजेपी अपकी बार फिर सत्ता में आती दिख रही है और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हैट्रिक लगाते दिख रहे हैं न्यूज एटीन पोल हब में जो आकड़े आपको दिखाएंगे उसके पहले बता दें कि न्यूज एटीन इंडिया पोल हब का एक्जिट पोल किन आकड़ों पर आधारी थै 21 बड़े राज़ों में एक्जिट पोल किया गया ये वो राज़े हैं जहां लोगसभा की 95% सीटे हैं इन 21 राज़ों में 518 लोगसभा सीटों पर सर्वे किया गया और इस तरह सातो चरणों के मतदान के दौरान 95,000 से ज़ादा सैंपल लिये गए ये सैंपल बता रहे हैं कि NDA की राह निशकंटक है जहां दक्षन भारत के राज़ों में बीजेपी पहली बार खाता खोलती दिख रही है तो वहीं उत्तर भारत के राज़ों का गणित बता रहा है कि बीजेपी बंपर जीत हासिल करने वाली है हाला कि असली नतीजों के लिए आपको चार जून तक का इंतजार करना होगा लेकिन फिलहाल एक्जिट बोल बता रहा है कि उत्तर पदेश में लोग सभा की 80 सीटे हैं कुल मिलाकर और इन में बीजेपी को 64 से 67 सीटे मिल सकती है कुल मिलाकर एंडिये के खाते में यूपी की 68 से 71 सीटे आ सकती है यूपी में कॉंग्रेस को 3 से 6 सीटे मिल सकती है और उत्तर पदेश में आईन डिया ये गडबंधन को 9 से 12 सीटे हासिल हो सकती है हिंदी पट्टी में बीजेपी की जीत दिल्ली का रास्ता क्लियर कर रही है बिहार में जहां नितीश कुमार के जेडियू के साथ और उपेंद्र कुश्वाहा की पार्टी के साथ हाथ मिलाकर एंडिये लड़ा वहीं NDA की सीटें कम होने का अनुमान जताया जा रहा है बिहार में लोग सभागे कुल 40 सीटे हैं और बिहार में NDA को 31 से 34 सीटे मिल सकती है और INDIA ये गडबंधन के खाते में 6 से 9 सीटें जा सकती है हिंदी पट्टी का एक और बड़ा राज जहां BJP पिछले दो बार से बंपर जीत हासिल कर रही है उसका एक्जिट पोल देखें तो अब की बार MP में NDA फिर से बड़ी जीत हासिल करती रिख रही है मद्यप्रदेश में लोग सभागी कुल 39 सीटे हैं एक्जिट पोल के मताबिक NDA को यहां 26 से 39 सीटे मिल सकती है जबकि INDIA गड़ बंधन को 6 से 3 सीटे मिलने का अनुमान है मद्यप्रदेश के पड़ो सी राज 36 गड़ में BJP लगातार तीसरी बार बड़ी जीत हासिल कर सकती है 36 गड़ में दिसंबर में कॉंग्रेस को विधान सभा चुनाओं में हरा कर BJP ने बड़ी जीत दर्ज की और अब लोग सभा में भी BJP वही जीत रिपीट कर रही है 36 गड़ में लोग सभा की कुल 11 सीटे हैं यहां NDA 9 से 11 सीटे जीतती दिखाई दे रही है जबकि INDIA गड़ बंधन को यहां शुनी से 2 सीटे हासिल हो सकती है मद्यप्रदेश और 36 गड़ की तरह ही गुजरात में नतीजे दिख रहे हैं गुजरात में BJP के सामने कोई पार्टी ठहरती नहीं दिखाई दे रही एक्जिट पोल बता रहे हैं कि यहां लोगसभा की सारी सीटे बीजे पी के खाते में जा रही है गुजरात में लोगसभा की कुल 26 सीटे हैं और एक्जिट पोल के मताबिक यह 26 की 26 सीटे बीजे पी के खाते में जा सकती है गुजरात की जीत उस गुजरात मॉडल पर मुहर है जहां से पीम मोदी की लोग सभा चुनाओं में जीत की शुरुवात हुई थी गुजरात में आमादमी पार्टी भी लड़ी और कॉंग्रिस ने भी खूप ताल ठोके लेकिन एक्जिट पोल में ये दोनों पार्टियां धराशाई होती दिख रही है लेकिन राजस्थान में NDA को अब की बार घाटा होता दिखाई दे रहा है आलंकि 2023 के विधान सभा चुनाओं में बीजेपी ने यहां जीत दर्ज की थी लेकिन अब की बार लोगसभा चुनाओं में गणित बदलता दिख रहा है राजस्थान में लोगसभा की कुल 25 सीटे हैं 2024 के लोगसभा चुनाओं में बीजेपी यहां 18 से 23 सीटों पर जीत आसिल करती दिखाई दे रही है जबकि इंडिया गडबंधन यहां से 2 से 7 सीटों पर जीत आसिल कर सकता है हिंदी पट्टी के दो और राज्यों का एक्जिट पोल बता रहा है कि उसके सामने इंडिया गडबंधन कहीं नहीं टिकता हिमाचल प्रदेश और उत्राखन में लोग सभा की 9 सीटे हैं इन दोनों राज्यों की सभी सीटों पर बीजेपी क्लीन स्विप करती दिखाई दे रही है 2024 के लोग सभा चुनाओं में एक और बड़ा राज्य जिसमें एक्जिट पोल के मताविक कौन बाज्य मारता दिखाई दे रहा है ये भी देख लीजिए क्योंकि ये राज्य है महराष्ट जहां शिव सेना भी टूटने के बाद पहली बार लोग सभाज चुनाओं में उतरी थी और NCPV दो फाड होने के बाद ये पहला लोग सभाज चुनाओं लड़ती दिखाई दी एक्जिट पोल के मताविक महराष्ट में BJP 20-23 सीटें जीत सकती है और कुल मिलाकर NDA के खाते में 32-35 सीटें आ सकती है कॉंग्रिस को 6-9 सीटें यहां मिल सकती है और INDIA गडबंधन के खाते में महराष्ट में 15-18 सीटें आने का अनुमान है पंजाब में एक्जिट पोल के आंकड़े चोंकाने वाले दिख रहे हैं केजरिवाल की पार्टी जो दावा कर रही है कि उसकी सीटें देखकर लोग धिल जाएंगे वो सिमाटती दिख रही है आम आदमी पार्टी के साथ तिल्ली में अलाइस कर दिया और पंजाब में साफ कर दिया दिल्ली में हाफ सीटे दिया और पंजाब में साफ कर दिया इग्जैक्टली इस रिमाइंड मी अफ मुलायम सिंग यादव इस रिमाइंड मी अफ लालू परशाद यादव इन सब ने भी यही कर आ था कॉंग्रेस पार्टी के साथ इन्होंने उत्याः परदेश में समझोते कर दिया बिहार में चॉंग्रेस के साथ और इस पारी आमाधी पार्टी के साथ गेम कर दिया कॉंग्रेस ने रिवेंज लिया है जो जो लालु यादव और मुलाहिम सिंग यादव जी ने इन कॉंग्रेस के साथ करा था वो उन्होंने अर्विंद के जीवाल की पार्टी के साथ करा है ऐसा exit पोल में दिखाई दे रहा है चार तरीक को exact नतीजे पता लगेंगे लेकिन द हर्याना में बीजेपी की सीटें अपकी बार कम होती दिख रही है हर्याना में बीजेपी अपने पिछले बार के रेकॉर्ड को दोराती दिखाई नहीं दे रही लेकिन बीजेपी की सीटें उतनी भी कम होती नहीं दिखाई दे रही लिकिन इंप्रेस्टिंक है हर्याना में नुक्सान हो रही है और कॉंग्रेस ब्लस 3-5 कर रही है वहाँ पर लेकिन वहाँ पर तिर्सा फाइट है, वहाँ पर रोतक फाइट है, वहाँ पर एक और सीट जहाँ पर तगडी फाइट दिखाई दे रही है वहीं जम्मु कश्मीर और लग्दा को जोड़ कर देखें तो एक्जिट पोल इंडिया गड़ बंधन और एंडियो को बराबर जीत का भागिदार बनाते निखाई दे रहे हैं लेकिन अब उन राज्यों का एक्जिट पोल देखना भी बहुत जरूरी है जहां बीजेपी बाजी पलटती दिखाई दे रही है और इन राज्यों में हैं पश्चिम बंगाल और ओडिशा सबसे पहले पश्चिम बंगाल का एक्जिट पोल देखी है पश्चिम बंगाल में लोगसभा की 42 सीटे हैं यहां बीजेपी 21-24 सीटे जीत सकती है जबकि आई एंडिया ये गड़ बंदन को भी इतनी ही 21-24 सीटे मिल सकती है जबकि यहां टीमसी 21-24 सीटे जीत सकती है लेकिन बश्चिम मंगाल के पड़ोसी राज ये जारखंड में सीन बदलता हुआ दिखाई दे रहा है हेमन सोरेन के जिल जाने से कितना असर हुआ एक्जिट पोल में ये देखिए जारखंड में लोगसभाई की कुल 14 सीटे हैं यहां NDA के खाते में 9-12 सीटे आ सकती है जबकि INDIA ये गटबंधन को 2-5 सीटे मिल सकती है इसी तरह ओडिशा में BJP अब की बार जबरदस्ट फाइट में दिखी ओडिशा में लोगसभाई की 11 सीटे हैं BJP यहां 13-15 सीटे जीत सकती है जबकि अन्य को जिनमें बीजु जनतादल भी शामिल है उसे 6-8 सीटे मिल सकती है ओडिशा में चार जून के पहले एक्जिट पोल ने तो क्लियर कर दिया कि दिल्ली की गद्धी एक बार फिर से NDA की हिस्से में जाती निखाई दे रही है और ये एक्जिट पोल अगर एक्जिक पोल में बदला तो मोदी देश में एतिहास रचने वाले वो सियासी सूर्मा कहलाएंगे जिसने भारत के राजनेतिक एतिहास के पन्ने में अपनी अमिट गाथा अंकित कर दी है दक्षुण भारत से बीजेपी के लिए अच्छी खबर है नियूजेट इन पोल हब का एक्जिट पोल बता रहा है कि बीजेपी ने केरल और तमिलनाडू में बड़ा करिश्मा कर दिखाया है लेकिन एक बड़ी खबर करनाटक से भी दक्षुण भारत की 131 सीटों पर बीजेपी का प्रदर्शन कैसे 2024 चुनाओ का गेम चेंजर बन सकता है इस रिपोर्ट के जरीए समझे एक तरफ प्रधान मंतरी नरेंदर मोधीर तमिलनाडू के करन्या कुमारी में 45 घंटे का ध्यान कर रहे थे और दूसरी और आखरी दौर की बोटिंग के साथ बीजेपी के लिए दक्षुन भारत से कमाल की खबर देश भर की टीवी स्क्रिन पर छाने चा रही थी तमिलनाडू, केरल, करनाटक, तेलंगाना और आंधर प्रधेश इन पाँचों राजियों में बीजेपी ने वो कर दिखाया है जिसकी उमीद की जा रही थी न्यूज 18 पोल हब के एकजिट पोल बता रही है कि दक्षिन की 131 सीटों पर एंडिये को 51 से 54 सीट मिल रही है इंडिया गटबंदन को 64 से 67 सीट मिल रही है जबकि अन्य दलों को 14 से 17 सीट मिल रही है बीजेपी के लिए सबसे बड़ा करिश्मा तमिलनाडू और केरल में होता हुआ नजर आ रहा है एकजिट पोल बता रही है कि तमिलनाडू में इस बार के लोकसवा जुनाव में बीजेपी का खाता खुलने जा रहा है अब से अगर मैं बता हूँ इंडिया गटबंदन को तमिलनाडू पुर्दुचरी 40 सीटे मिला लीजिए 36 से 49 सीटे मिलती हूँ इन भिखने लिए तमिलनाडू में इस बार प्रधानमंती नरेंदर मोदी ने 9 रेलिया की चुनाव से पहले उन्होंने कई दोरे भी किये अगर बंदन के लिए आएगी लेकि एक से तीन अगर NDA को जा रही है केरल में तो ये बड़ी बात है एक से एक सीट यानी की मिनिममम एग्जिट पोल बही रहा है कि माली जे उपर की तरफ उत्तरी भारत में आप जहां जहां नुकसान पा रहे हैं वहां भरपाई जो है एक दो सीटों में ही सही आप यहां साउथ की तरफ करते हुए दिखाई दे रहे हैं तो ये भरपाई भरपाई कई है या खाता खुलना कई है या अपने आप में बह पड़ी बात हो जाएगी BJP के लिए। पाकी इवेंट्स और मंदिरों में पूजा अर्चना के लिए किये गए दौरे शामिल नहीं है। पाकी इवेंट्स और मंदिरों में पाकी इवेंट्स और मंदिरों में पूरे शामिल नहीं है। कॉंग्रेस ने अपना आइडिलोचिकल कॉप्रवाइज किया। पंजाब में कॉंग्रेस को इसका खामियाजक है भुगतना पड़ेगा। इस ये एकजित पूल बताएगा। तिरंगाना में इस चुनाव के दौरान प्रधान मंतिरी ने आठ वेली की थी और जाहिर है कि उसका असर सामने है। अब बारी करनाटक की जहां विदान सबा चुनाव के बाद कॉंग्रेस को लोग सबा चुनाव में बहुत उम्मीद थी। लेकिन न्यू जेटिन पॉल हफ के एकजित पॉल बता रही हैं कि सिद्धर अमया और टीके शिवकुमार की जोड़ी के बावजूद कॉंग्रेस बड़ी कामिया भी हासल नहीं कर पाई। यहाँ पर जोली और दावन भर्टी हुई जरता बीजेपी का नजर आ रही है। अन्य के काते में 17 से 24 का नंबर जा रहा है और यह आंकडे बहुत कुछ कह रहे हैं लेकिन फिर आते हैं जनता जनारदन है और जनता ही भगवान है लेकिन विपक्ष की एक बात जो की इस चुनाब में जरूर बात होगी डार जून को और वो होगी कि विपक्ष मोधी से चुनाव लड़ा था या विपक्ष मीडिया से चुनाव लड़ा था विपक्ष चुनाव किसके साथ लड़ा था वो मैतपुण है अमन चोप्रा मेरे साथ इस समय जुर गए है नए डेटा के साथ अमन चोपना के पास कई सारे नए आकड़े हैं अमन बिलकुल बही खाबर इस वक्त आपको बता दे देखे भारतिय जनता पार्टी बहुमत के करीब जाती तो नजर आ रही है लेकिन लडाई किस चीज़ की है लडाई 400 पार की है बाई साब लडाई 400 की है जो टागेट सेट किया गया प्रदानमंत्री की तरव से 370 भारतिय जनता पार्टी और 400 पार एंडिये लेकिन इस वक्त जो आकड़ा है वो 272 के करीब पहुंचता हुआ नजर आ रहा है दक्षण को लेकर बीजेपी ने शुरू से बड़े दावे किये थे बीजेपी ने करनाटक में जेडियेस के साथ गठवंदन किया आंद्रपरदेश में तिलुगू देश्चम पार्टी के साथ गठवंदन किया और तमिल लाडू में भी गठवंदन के नए साथी जोड़े जब आयोध्य में राम मंदर के प्रापरदिश्टा होने वाली थी उससे पहले प्रदान मंतिर नरेंदर मोदी दक्षण के राज्यों का दौरा कर रहे थे वहाँ के मंदिरों में पूजा अर्चना कर रहे थे अब न्यूजडीन पोल हब के एक्जिट पोल में इसका रिजल्ट भी नजर आ रहा है न्यूजडीन पोल हब के एक्जिट पोल और उसके रिजल्ट का आधार क्या रहा इस बारे में एक बार फिर जान लीजिए पहले भी दुहरा चुका हूँ कि इनका जो पूरा का पूरा चुनाओ प्लैंक था कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया गडबंदन का वो जूट पर था दिल्ली में आम आदमी पार्टी को कहते थे I love you पंजाब पहुंस भी कॉंग्रेस कहती थे आम आदमी पार्टी को I hate you यही हालत था बंगाल में यही हालत था केरल में दक्षिन भारत में पहले चाड़ों में ही वोटिंग हो गई थी इसलिए यहां के आखलों को समझने और उसको हर पैमाने पर पर रखने का वक्त भी ज्यादा मिला इसमें कोई शक नहीं है कि दक्षिन के फैसले में सबसे बड़ी भूमी का परधान मंतिर नरेंदर मोदी की रही है चुनाफ की शुरुआस से लेकर चुनाफ के अंत तक पीम नरेंदर मोदी का दक्षिन भारत पर फोकस रहा पीम नरेंदर मोदी ने तीन जनवरी को केरल के ठेकिन काडू से जो चुनावी बिगुल बजाया वो तीस मई को पंजाब के होश्यादपूर में जाकर थमा लेकिन अंतिव वोटिंग के दिन पढ़ान मंतीर तमिलनाडू के कन्या कमारी में बहुं साधना कर रहे थे यानि आखरी चरण की वोटिंग के दौरान भी दक्षिन भारत में मौजूद रहे न्यूज 18 पोल हब के एकजिप पोल के नतीजे बता रही है कि तमिलनाडू, केरल, करनाटक, तिलंगना और आंध्रपदेश इन सभी राज्यों में बीजेपी ने वो कर दिखाया है जिसके उम्मीद की जा रही थी और जिसका दावा भी बीजेपी स्चुनाव के दौरान कर रही है